जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों Realme 8 and recently launch हुई Realme 9 डिवाइस हमारे साथ में है एंड इस वीडियो में हम Battery Charging Test करेंगे। वैसे battery draining test, speed test and तो बेंचमार्क स्कोर टेस्ट, बहुत सारे वीडियोस आपको चैनल पे मिल जाएंगे। Realme 8 में मिलता है 30 वाट का डार्ट चार्जर और Realme 9 4G device जो कि रिसेंटली लॉन्च हुआ है, इसमें भी आपको लगभग ऐसा ही चार्जर मिलता है, 33 वाट का चार्जर। Realme 9 में जो चार्जर मिलता है वो न्यू टाइप का है, उसमें डार्ट नहीं लिखा हुआ है, बट दोनों ही डार्ट चार्जर यहाँ पे मिलते हैं। चार्जिंग के समय डार्ट ही शो होता है। दोनों ही डिवाइस में सेम बैटरी मिलती है 5000 mAh की और दोनों ही का जो डिस्प्ले है 6.4 इंचेस सुपर एमोलेड डिस्प्ले है। दोनों ही डिवाइस में Realme UI 3.0 Android 12 का स्टेबल अपडेट अवेलेबल है।
मैं SUBSCRIBE जरूर से कर लीजिएगा, bell icon को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों सेटअप यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है, टाइमर को मैंने स्टार्ट कर दिया है। मैं अलग अलग टाइम स्टैम्प में आपको बताऊंगा कि कौन सा मोबाइल कितना चार्ज हुआ है। फाइव मिनट ऑलमोस्ट यहाँ पे पूरे हो चुके हैं और Realme जो 8 है 7% पे है, Realme 9 4G 10% पे अभी चार्ज हुआ है। ऑलमोस्ट यहाँ पे 10 मिनट जो है हमारे पूरे होने वाले हैं एंड 10 मिनट बाद देखते हैं तो यहाँ पे रिजल्ट मिलता है जो Realme 8 है वो 16% पे है, जबकि Realme 9 3% आगे होकर 19% पे आ गया है। 5 मिनट 10 मिनट का तो हमने देख लिया, अब हम चेक करेंगे 15 मिनट में कौन सी डिवाइस कितनी चार्ज होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 25% पे Realme 8 है और 26% पे Realme 9 4G device 1% आगे निकल गई है। तो भाई यहाँ पे कुछ समय से Realme 9 जो है थोड़ा सा यहाँ पे आगे निकल रही है Realme 8 से। अब देखते हैं 20% पे आप देख सकते हो दोनों ही डिवाइस लगभग सेम चार्जिंग पे है, 33% चार्जिंग दोनों ही डिवाइस में हुई है। यहाँ पे दोस्तों ऑलमोस्ट हमारे 30 मिनट पूरे होने वाले हैं। Realme 8 आगे निकलता है या 9, चलिए देखते हैं 30 मिनट में क्या स्कोर आता है। तो यहाँ पे Realme 8 जो है 48% और Realme 9 47%, यानी दोस्तों Realme जो 8 है वो थोड़ी सी आगे निकल रही है जैसे जैसे चार्जिंग आगे बढ़ रही है। 30 मिनट के बाद नेक्स्ट टाइम इस टाइम 40 मिनट में हम चेक करेंगे कि दोनों ही डिवाइस का स्कोर क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 40 मिनट हो चुके हैं एंड Realme 8 62, Realme 9 60, यानी 2% से Realme 8 जो है वो अभी भी लीड कर रही है। 40% के बाद हम चेक करने वाले हैं 50% में दोनों ही डिवाइस का क्या यहाँ पे चार्जिंग स्कोर है। तो भाई 50% के बाद आप देख सकते हो 76 Realme 8 और 9 जो है वो 72%, यानी 4% की लीड Realme 8 डिवाइस ने ले ली है। अब दोस्तों वन ओवर ऑलमोस्ट यहाँ पे होने वाले हैं। दोनों ही डिवाइस जो पहले बहुत ही ज़्यादा फास्ट जो है चार्ज हो जाती थी, Realme 8 के बारे में बात करें 2.0 में 3.0 अभी वर्जन है और यहाँ पे वन ओवर लगभग होने को है। तो वन ओवर के बाद 86% और 83% का स्कोर आया है। 86 Realme 8, 83 Realme 9, 3% से Realme 8 जो है अभी भी आगे निकल रही है। दोस्तों वन आवर के बाद हम चेक करेंगे वन आवर टेन मिनट में, देखते हैं डिवाइस चार्ज हुई है या नहीं। तो यहाँ पे Realme 9 जो है वो 94%, Realme 8 95%, अभी भी 1% से Realme 8 जो है आगे निकलती है। बट देखेंगे फाइनल स्कोर में कौन सी डिवाइस चार्ज होती है पहले। अब जो दोस्तों नेक्स्ट टाइम इस टाइम पे हम चेक करेंगे वन आवर फिफ्टीन मिनट में, देखते हैं कौन सी डिवाइस आगे निकलती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं वन आवर फिफ्टीन मिनट में दोनों ही डिवाइस दोस्तों इक्वल इक्वल चार्ज हो रही है, 98% दोनों ही डिवाइस में चार्जिंग हुई है। तो भाई दोनों ही डिवाइस में चार्जिंग अभी भी 99% है और 100% यहाँ पे Realme 9 ने पहले कर लिया है वन आवर सेवनटीन मिनट लगभग में, और अभी भी ये चार्जिंग कर रहा है, बस थोड़ा सा जो है Realme 8 इससे पीछे रह गया है। ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस नहीं है, एक ही परसेंट का डिफरेंस है। और Realme 8 ने भी एट वन ओवर एटीन मिनट में फुल चार्ज यहाँ पे डिवाइस को कर ली है। तो यहाँ पे दोनों ही डिवाइस जो है वन मिनट का फ़र्क रह जाता है, जो कि यहाँ पे चार्जिंग डिफरेंस है। 33 वाट 30 वाट में भी ये एक ही टाइप का चार्जर है। यहाँ पे Realme 8 और 9 दोनों को ही लगभग वन आवर फिफ्टीन मिनट के आसपास लग जाते हैं फुल्ली चार्ज करने के लिए। तो अगर दोस्तों आपके पास ये दोनों ही डिवाइस में से कोई भी डिवाइस है तो आपको कितना समय फुल चार्ज करने में लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। इन दोनों ही डिवाइस के रिगार्डिंग और भी बहुत से जो वीडियो हैं चैनल पे आपको मिलते रहेंगे अपडेट के रिगार्डिंग। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बोलते रहिए, वंदे मातरम।